जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको गुणनखंड करना सिखाऊंगा। जैसे गुणनखंड आप करते आ रहे हो उस तरीके से नहीं, जैसे आप गुणनखंड करते हो कि इस संख्या के ऐसे फैक्टर करें कि जोड़ें घटाएं तो सात आ जाए, उस तरह से नहीं। आपको ये करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आप ऐसे छोटी संख्या है जैसे ये बारह है और ये सात है, आप छोटी संख्याओं के तो गुणनखंड सोच सकते हो। जैसे अगर कोई बड़ी संख्या हो तब आप कैसे करोगे, तो आप फंस जाते हो, फिर आप गुणनखंड नहीं कर पाते। तो मैं आज के इस वीडियो में आपको कैसा भी गुणनखंड हो आप उसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं बिना ये सोचे कि इस संख्या के कैसे फैक्टर करें तो ऐसे आ जाए या कैसे करें तो ऐसे आ जाए, ये कुछ आपको सोचना नहीं है। तो सबसे पहले मैं आपको एक उदाहरण लेकर सबसे अच्छी तरीके से समझाता हूँ। तो देखो, अगर संख्या इस फॉर्म में लिखी है यानी x की घात दो माइनस सात एक्स प्लस बारह, यानी सबसे बड़ी x की घात यहाँ, फिर छोटी यहाँ, फिर उसके बाद छोटी, इस तरह से, तो ये मानक रूप बोलते हैं। तो अगर कोई क्वेश्चन इस फॉर्म में है तो ठीक है, अगर नहीं है तो सबसे पहले उसे मानक रूप में लिखते हैं। मानक रूप मतलब x की सबसे बड़ी घात वाली संख्या पहले, फिर उससे छोटी घात वाली उसके बाद, फिर उससे छोटी घात वाली उसके बाद। अब इसे बिना ये सोचे कि कैसे फैक्टर करने हैं तो कैसे करेंगे। सबसे पहले क्या करते हैं, देखो ये वाली संख्या है ना जो x के गुणांक में है, ये बोलते हैं मूलों का योग। योग को मतलब सम से मैं डिनोट कर दे रहा हूँ। तो इस संख्या को लिखते हैं s बराबर, और जो इस संख्या का चिन्ह होता है उसे बदल देते हैं। ये माइनस की है तो यहाँ लिख लेंगे प्लस की, और ये संख्या होती है गुणा गुणनफल के बराबर, दो मूलों के गुणनफल के बराबर, तो इसे लिख लेते हैं हम p यानी प्रोडक्ट, और इसका चिन्ह नहीं बदलते, इसे ज्यों के त्यों रहने देते हैं। अब क्या करते हैं, इस वाली संख्या को दो से भाग दे लेते हैं। आप एक क्वेश्चन करोगे उसके बाद सारे आने लगेंगे। क्या किया मैंने, जो x के गुणांक वाली संख्या है उसका चिन्ह बदल के लिख दिया, उससे दो से भाग दे के लिख दिया, इसमें भाग नहीं देते। अब देखो क्या करते हैं, ये लिखा है सात बट्टे दो, इसमें x अपनी तरफ से जोड़ दो, फिर दूसरे ब्रैकेट में सात बट्टे दो, इसमें से x अपनी तरफ से घटा दो और इसे बारह के बराबर लिख लो। लिख लिया। तो अब ये संख्या बन गई, जैसे देखो a plus B और ये a minus B ऐसा फॉर्म में बन गया, और a plus B दूसरे कोष्टक में a minus B किसके बराबर होता है, a square minus b square के। तो यहाँ इसे a मान लो, तो ये हो गया सात बटे दो का स्क्वायर माइनस ये हो गया एक्स स्क्वायर बराबर कितने हैं, बारह।
तो अब एक्स स्क्वायर माइनस का ज्यों की त्यों, और ये सात बटे बारह उधर ले जाएंगे तो हो जाएंगे उनचास बटे सॉरी सात बटे दो को उधर ले जाएंगे तो ये हो जाएंगे उनचास बटे चार, और वो भी किसके होंगे, माइनस के। क्यों होंगे माइनस के, क्योंकि इधर प्लस के हैं तो उधर ले जाएंगे तो माइनस के। अब चार का इसमें करेंगे तो बारह चौके अड़तालीस माइनस उनचास बटे चार, अब यहाँ बच गया एक, यानी माइनस एक्स स्क्वायर बराबर आ गए माइनस के एक बटे चार, और इससे इसे काट दो तो एक्स स्क्वायर बराबर एक बटे चार है तो एक्स बराबर हो जाएंगे प्लस माइनस के एक बटे दो, क्योंकि एक का वर्गमूल एक होता है और चार का वर्गमूल दो। अब ये एक्स बराबर प्लस माइनस के एक बटे दो आ गए, और एक्स का मान चाहे तो एक बटे दो प्लस का ले लो या माइनस का, वो लेके यहाँ रख दो, तो सात बटे दो प्लस एक बटे दो, सात बटे दो, एक्स का मान माइनस एक बटे दो लिया है, जो माइनस का चिन्ह है तो माइनस के, और दोनों के हर बराबर हैं तो सात और एक कितने हो गए, आठ बटे दो, और सात में से एक गया छः, और छः में दो से भाग देंगे, यानी पहले मैं छः बटे दो लिख ले रहा हूँ, इससे इसे काट दो, इससे इसे काट दो, ये हो गया चार कॉमा तीन, चार कॉमा तीन। ये किसके बराबर आया, एक्स के। अब इसे x के बराबर चार कॉमा तीन है तो एक बार x minus चार इधर लाएंगे तो, और एक बार x minus तीन, ये इसके गुणनखंड। आपको गुणनखंड करने की जरूरत ही नहीं है, बस इस तरह से आप गुणनखंड कर सकते हैं। हो सकता है ये इस क्वेश्चन से आपके समझ में थोड़ा कम आया हो, अब मैं एक और उदाहरण लेके समझाता हूँ। अब देखो ये लिखा है दो एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स माइनस पाँच। अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसे सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ एक्स स्क्वायर के गुणांक में एक रहना चाहिए, अगर कोई और संख्या है तो उसे इस संख्या से भाग दे देते हैं। यानी अब मैं s बराबर लिखूंगा तो यहाँ जो चिन्ह किसका है, प्लस का, तो माइनस का लगाऊंगा, और नौ बटे दो ये संख्या इसके भाग में चली जाएगी, और इसका प्रोडक्ट यानी गुणन, ये जो चिन्ह होता है सेम वैसे ही लिखते हैं, बस इस संख्या वाले चिन्ह को चेंज करते हैं और दो यों के। अब क्या करते थे, दो का भाग इसमें खुद से दे दो, मैंने जो बताया था दे दिया। अब ये हो गई माइनस के नौ बटे चार और इसमें x जोड़ दो।
माइनस के नौ बटे चार, इसमें x घटा दो बराबर माइनस के पाँच बटे दो। अब ये इस संख्या को अपने मन में a मान लो, ये b हो गई, ये भी a हो गई, ये b हो गई, तो a प्लस बी और a माइनस बी यानी a square minus b square, यानी इस संख्या का वर्ग। तो नौ का वर्ग होता है इक्यासी और चार का वर्ग होता है सोलह, और ये होता है माइनस एक्स स्क्वायर बराबर माइनस पाँच बटे दो। एक्स को इधर ले जाओ प्लस की हो जाएगी, इस संख्या को इधर ले आओ प्लस की हो जाएगी, ये हो गया इक्यासी बटे सोलह और माइनस के पाँच, सॉरी प्लस के पाँच बटे दो, और ये हो गया एक्स स्क्वायर। अब इन्हें ये भिन्न बन गई, अब इसे जोड़ेंगे कैसे? किसी भी भिन्न को तभी जोड़ सकते हैं जब उसके हर समान हो। देखो यहाँ हर सिक्सटीन है और यहाँ एट है, तो इसे सिक्सटीन बनाना पड़ेगा। तो सिक्सटीन बनाएंगे तो कितने से गुणा करेंगे? आठ से। आठ से नीचे कर रहे हैं तो ऊपर भी करना पड़ेगा। तो यहाँ हो गए आठ पंजे चालीस और ये इक्यासी, ये होता है एक सौ इक्कीस, और दोनों के हर हो गए सेम, ये है एक्स स्क्वायर, यानी एक्स स्क्वायर बराबर आया एक सौ इक्कीस बटे सोलह। तो x बराबर आ जाएगा प्लस माइनस के, इसका वर्गमूल होता है ग्यारह और इसका होता है चार। अब x बराबर ले लो ग्यारह बटे चार, प्लस का ले लो या माइनस का कोई फर्क नहीं पड़ता। अब यहाँ रखेंगे माइनस नौ बटे चार और x की जगह क्या है ग्यारह बटे चार, माइनस नौ बटे चार और माइनस ग्यारह बटे चार, दोनों के हर समान है तो ग्यारह में से नौ गए दो और बटे चार, दोनों माइनस के हैं तो जुड़ जाएंगे माइनस के बीस बटे चार, इससे ये पाँच बार कट गए और ये हो गया एक बटे दो, यानी एक बटे दो और माइनस के पाँच। अब ये x के बराबर रहते हैं, अब इसमें x के इधर लाएंगे तो ये माइनस के एक बटे दो हो जाएंगे और ये इधर आएगा तो ये प्लस के पाँच हो जाएंगे, ये इसके हो गए गुणनखंड। तो इस तरह से हम कोई भी संख्या हो गुणनखंड की इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। एक मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे साथ बने रहें। जय हिंद।